तो एब्रिवन गुड आप्टरून जै भी सौरी थोड़ा सा टेकनिकल प्रोग्लम की वज़े से कुछ आपको गलीच दिखा होगा भी स्वागत करती हूँ आज हमारा रीजनिंग का क्लास चल रहा है और जैसे कि आप लोग को पता है क्लास लिक्चर में हम लोग सिलोगिजम यह चाप्टर पढ़ रहे थे तो तो भी इसी के आगे का जो मैंने आपको पूछा था कि क्या आपको इतना सफिशेंट है यह चाप्ट करना है तो आप लोग नहीं बोला था कि इसके उपर थोड़ा और ज्यादा प्राक्टिस करेंगी तो इसलिए आज हमारे पास और थोड़े कोस्टिंस है ठीक है येस जैबील ज्यानकर प्रियंका मुब्भूल गुड़ आप्टर नून गुड़ीविरी सब ठीक है मेरा सेटप तो येस चाप्टर चल रहा था हमारा और थर्ड लेक्शर है आज इसका तो अभी हम लोग कोशिश करेंगे कि आज की क्लास में ये चाप्टर हमारा मतलब हो जाए खतर्म वैसे तो मुझे पता है कि आप लोग को सब इसमें समझ में आ गया है कोई थोड़ा सा प्रैक्टिस करना पड़ेगा प्रैक्टिस के लिए मतलब कि कांसेट्स क्लियर हो ठीक है तो अभी सिलोगिजम क्या था अब शिलोगिजम के बारे में आपको कुछ पता गया था कि क्या होता है तो कोई भी चीज को एनलीटिकली रिप्रेजेड कर सकते मतलब जैसे अभी ये देखेंगे में सिलोग ढीजम में चाप्तर रहे यह एनलीटिकलरीजम का पार्ट है इसी का मतलब क्या होता है analytical reasoning जो है आप उसमें analysis करना पड़ेगा बहुत सारा तो इसलिए यहां पर आपको थोड़ा सा भी analysis का पार्ट होगा और वैसे ही आपको यह chapter मतलब इसके question solve करने पड़ेंगे अभी आप लोग को एक idea है अगर कुछ लोग नए है तो आप पहले जो प्रीविएस लेक्चर्स हुए है इसी चाप्टर के उपर वह आप देख सकते है डीजिटल नालंदा की वेबसाइट पे और यूटुब चानल पे भी है ठीक है तो इसक किस तरीके से तो कुछ आपको statements दिये होते हैं कुछ statements होते हैं और conclusion होता है तो अभी यह क्या है statement से मतलब कुछ अगर हम लोग मान ले कि कोई statement है मतलब कोई sentence है जिसमें कुछ हमें facts बताए गए है अभी वो facts real life में real हो या नहीं हो वो ज़रूरी नहीं है लेकिन अगर हम लो मानना पड़ेगा कि हाँ वो जो वहाँ पर बताया गया है statement वो बिल्कुल से हैं कि जस्ट वेठा कि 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 सॉरी पर इंटरॉप्शन तो जैसे कि मैं आपको बता रही थी कि सिलोग इजम में basically जो होता है वो होते statement और conclusion तो इसमें क्या है अभी यह कुछ statements दिये होंगे उस इसका मतलब एक analytical mind यूज करके आपको उसको analyze करना है और उसके basis पे conclusion निकालना है इसलिए मैंने यहाँ पर conclusion का arrow दिखाया है यहाँ ठीक है तो भी statements किस तरीके के होते आप लोग को पता है है ना अगर मैं अभी यहाँ पर कहती हूं कि सम A, R, B तो यह जो पूरा भी chapter है इसमें यहाँ पे कुछ voice break हो रही है क्या अभी ठीक है रही है आपको voice बाकी लोग को भी same problem हो रहा है क्या मुझे बताईए बाकी लोग को भी problem हो रहा है क्या voice में मुझे बताईए थोड़ा सा हाँ तो ऐसे कुछ आपको statements होंगे sum A, R, B और all A, R, B ऐसे कुछ statements दे जाते हैं इसके उपर आपको conclusion निकालना है कि अच्छा इसमें से क्या conclusion निकलता है तो अभी इसके लिए हम लोग ने क्या पढ़ा था previous lecture में जैसे अभी बताई कि sum A, R, B इसका मतलब यह अगर when diagram के थुरू देखेंगे यह मानलेद है A, अच्छा नहीं हो रही है अनिता आप थोड़ा सा आपका device चेक कर लिजे कि I think बाकी लोग को तो कुछ नहीं problem लग रहा है तो sum A, R, B तो A का जो कुछ पार्ट है वो B का पार्ट होता है इसलिए यहाँ पर बोला है कि sum A, R, B मतलब यह जो मैंने अभी highlight किया है यहाँ पर इतना A का पार्ट B है तो यह बोल सकते है और इसी तरीके से इसको भी क्या बोलेंगे तो यह जो A, B है यह basically हमारे subject, object ऐसे यहाँ पर बोल सकते है क्योंकि इसी के basis पे मतलब इनको हम elements बोलेंगे अभी यहाँ पर elements क्योंकि इनका use हो रहा है लेकिन इनका इतना ज्यादा भी में रोल नहीं है में रोल कौन सी चीज़ का यह सम आर ऐसे सम होता है कभी all होता है कभी no होता है उसको हम थोड़ा सा ज्यादा फोकस फिरेंगे यह chapter में ठीक है अभी जैसे कि मैंने इसको यहाँ पर element आपको बता गया है अभी आपको conclusion कैसे निकालते हैं तो conclusion जो होता है statement में अभी यह sum ARB मैंने बता है कभी मैं बोल सकती कि all ARB भी बोल सकती हो no B is A ऐसे भी बोल सकती हो तो यह जो सभी statement से statement 1 2 & 3 इसके basis पे मुझे conclusion निकालना पड़ेगा वो कैसे तो अभी यहाँ पर अगर देखे sum ARB का मतलब पता है हमें कि कुछ A तो confirm B है लेकिन हम यह भी बोल सकते कि इसका मतलब कुछ B A compulsory होना चाहिए गया वो सकता है कि यह जो A का पार्ट है पुरा इसमें ही B हो अब यहाँ पे भी हम बोल सकते कि sum ARB है ना स्क्रीन नहीं दिख रहा है क्या भी दिख रहा है स्क्रीन स्क्रीन इस नॉट विजिबल आइड़नों हो स्क्रीन वाइट हो गया है एक मिनिट हो कुछ अभी दीख रहा है अब को स्क्रीन दीख रहा है मुझे बताइए I think now it is visible अब तो दिखना चाहिए हाँ I think अभी दिख रहा है न ओके ठीके अभी ठीक है न आके पड़ेंगे तो अभी जैसे कि मैंने conclusion बता है यह हमें hidden relation बताता है मतलब एक direct relation होता है और एक hidden relation भी होता है अभी यहाँ पे आपको clearly पता चल रहा है कि कुछ a b है लेकिन कुछ a b होने के दो cases हो सकते यहाँ पे भी sum a r b है और यहाँ पे भी sum a r b है तो हम ऐसी जगा पे किस तरीका का conclusion निकालेंगे तो अभी यही होता है हमारा analysis में यही हमारा analysis है कि अगर कुछ हमें directly दिख रहा है तो definitely वो है लेकिन अगर कुछ नहीं दिख रहा है तो उसको हमें analysis करना पड़ेगा कि अच्छा अगर ऐसा नहीं होगा तो कैसा होगा क्या हो सकता है most probably chances और क्या क्या हो सकते है तो वो भी chances हमें देखने पड़ेंगे अब अगर statement की बात करें तो statements किस तरीके के होते हैं आप लोग को पता है कोई एक है जो positive statement है और कुछ है जो negative है negative statements है positive में हम क्या बोलते है some और all ये बताते हैं लेकिन negative statements में क्या बताते है यहां पे होते है कि some are not और no ऐसे कुछ मतलब नहीं है कुछ भी नहीं है ऐसा हम लोग बताते हैं तो ये कुछ type के statements होते हैं जैसे कि मैंने यहाँ पर आपको बता है first वाला है some a are b ठीके all a are b तो ये कौन से positive type के है लेकिन अगर negative में बोलना है तो some b are not a ऐसे भी बोल सकते हैं और negative में क्या है no a is b तो ये भी होता है तो ये कुछ statements है अगर conclusion की बात करेंगे तो अभी conclusion भी मैंने जैसे बताया आपको definite definite होगा जो कि आपको सची में दिख रहा है वहाँ पर और ये होगा non definite भी होगा जो कि real में दिखाई नहीं दे रहा है यहां पर ठीक है तो ये दोनों type के हो सकते हैं अभी इसके basis पर ही हम लोग ने last time बहुत सारे questions भी already solve कर लिये थे तो अभी थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे ये type 1 पढ़ा था अभी type 2 भी है हमारे पास जैसे कि यहां पर क्या बताए जा रहा है कि find the statements based on given conclusion और यहां पर in this type of questions two or more conclusions followed by four or five sets of statements are given मतलब कुछ आपको statements दिये जाएंगे जैसे मैंने अभी आपको statement बता है और उसके basis पर 2 या 3 कुछ conclusions दिये होंगे वहाँ पर आपको statement और अभी हमें यहां पर क्या करना है to choose the correct set of statements that logically satisfied the given conclusions तो इसके लिए हमारे पास एक example है मैं example के साथ समझाँगी अभी यहां पर आप देख सकते हैं एक question है actually हमारे पास इसके लिए बहुत सारे questions नहीं है लेकिन जस्ट मैं आपको बताने के लिए कि ऐसे questions अगर in case आते है तो आप लोग इसके लिए थोड़ा तयार रहो ठीक है तो यहां पर अभी statement पहले नहीं दिये होंगे यहां पर पहले दिया है conclusion तो conclusion दिये है कितना 1 and 2 और statements कितने हैं देखिए यहां पर अगर option A की बात करें तो 1,2,3,4,5 statements है option B की बात करेंगे तो यहां पर भी 5 statements है ऐसे overall सभी इसमें 5 कुछ statements है तो इसके basis पे हम लोग को यह पता करना है कि कौन से ऐसे statements है जिसको यह conclusion निकल के आता है जैसे अगर मैं पहला वाला दिखूंगी अब option की तरफ जाती हूँ मैं पहला option दिखते हैं ठीक है यह जो पहला statement है इसको देखेंगे all F is B ऐसे यहां पर बोला है तो यह है F all F is B ऐसे बोल सकते हैं क्योंकि यह पूरा F का पाठ है जो की B में आता है आगे बता है sum B is C तो मतलब कुछ B जो है वो C कहलाएगा तो यह कुछ इस तरीके से आगे है all C is D तो यह जो पूरा का पूरा C का पार्ट है यह D का पार्ट होता है all D is E अभी यह बता है तो यह जो D है यह पूरा का पूरा D E में आता है and sum E is J और कुछ E जो है वो J होगा अभी यह है हमारा option A के पाचो statements जिसको मैंने यहाँ पे when diagram में लिख लिया है ठीक है आप लोग भी अगर कोशिश करेंगे थोड़ा सा इसको solve करने की तो आप लोग को भी समझ में आ जाएगा कि कौन सा option सही हो सकता है आप भी answer दे सकते है तो इसके basis पे अभी हमारे पास है दो conclusion तो मैं पहला conclusion चेक करूंगी क्या यह सही है sum B is E यह सही है क्या तो यह रहा B sum B is E तो yes definitely हो सकता है यह जो पूरा E का part है तो यह हो सकता है तो इसका मतलब conclusion 1 यहाँ पे follow कर रहा है अगर next में देखेंगे sum J is F ऐसे बोला है यहाँ पे J है और यहाँ पे F इसमें कोई relation नहीं दिख रहा है दिख रहा है क्या नहीं है तो इसका मतलब यह जो conclusion 2 है यह नहीं follow होता है तो यह जो option है हमारा already reject हो जाएगा first option ऐसे हम लोग gradually second, third, fourth ऐसे चेक करते जाएंगे तो पहला वाला सही नहीं है आप लोग एक बार थोड़ा सा चेक कर लीजिए अगर भी next option दिखेंगे next जो है option B जिसमें है sum F is B ऐसे बोला है मैं यहां लिख रहे है sum F यह जो F है इसका कुछ पार्ट P में आता है all B is C तो यह पूरा का पूरा B C का पार्ट है sum C is D यह sum C is D all D is E यह पूरा D E में आता है and sum E is J तो कुछ E जो है वो J होता है अनीता मैं explain कर रही हूँ आप थोड़ा सा ध्यान देके मतलब ध्यान देके थोड़ा सा यह करिए तो आपको समझ में आ जाएगा ठीक है वही चीज़े आपको बता रही हूँ आपको कौन से point में doubt है वो मुझे आप पूछे अभी यह हमने second वाला option उसका win diagram बनाया है ठीक है win diagram आप लोग को मैंने starting में ही बताया था कि क्या होता है इसके उपर हमारा एक chapter भी हुआ है recently तो वो भी आप जाके देख सकते हैं अभी यहां पर conclusion 1 क्या conclusion 1 यहां पर follow होता है जिसे कि यहां पर बोला है sum B is E तो क्या sum B is E है नहीं है मुझे तो नहीं दिख रहा तो यह नहीं आएगा next conclusion है sum J is F sum J is F है क्या देखें यहां पर भी कोई direct relation नहीं मतलब यह भी नहीं होगा तो option B भी इसमें wrong आता है option B नहीं होगा तो next वाले option की तरफ अगर बढ़ेंगे तो option C की तरफ जाना पड़ेगा हमें मुझे बताइए कि आप में से कितने लोगों को वेंडाइग्राम बनाना नहीं आता है मतलब हो सकता है कि वेंडाइग्राम आपको ने जो chapter है मिस कर दिया हो क्योंकि यह जो chapter है यह जो chapter हम कर रहे है syllogism यह mostly मैं वेंडाइग्राम के ही थ्रू आपको पढ़ा रही हूँ क्योंकि बाकी अगर कोई वेस आप देखेंगे थोड़ा तो उसमें थोड़ा सा आपको difficulty जा सकती है of course मुझे भी जाएगी क्योंकि यहाँ पर वहाँ पर क्या होगा कि आपको बहुत सारी चीजे learn करनी पड़ेंगी याद करनी पड़ेंगी और अगर उसमें कुछ गलती हो गई तो वह पूरा का पूरा question खराब हो जाएगा मतलब नहीं आएगा सही तो मुझे ही लगता है कि यह जो वेंडाइग्राम का method है यह बहुत बढ़िया है ठीक है अभी यह जो हमारा third conclusion है कौन सा सॉरी third statement c इसमें बोला है sum f is e तो अगर मैं मानती हूँ कि यह f है यह पूरा f है तो इसमें sum f is e मतलब कुछ f e है all e is d बोला है अभी आगे तो पूरा का पूरा e जो है वो d है right sum d is b कुछ d जो है वो b होता है and all b is c तो पूरा जो b है वो c होगा आगे है all c is j all c मतलब पूरा c j होता है okay तो अभी फिर से हम लोग जाके conclusions देखेंगे कि क्या यहां पे अभी follow हो रहा है जैसे कि first conclusion is sum b is e बोला है sum b e है क्या तो देखें यहां पे कोई relation नहीं है direct तो यह भी नहीं होता sum j is f बोला है यह जो j है sum j is f तो कुछ j f है क्या भी यह पूरा j है इसका और f का कोई relation नहीं दिख रहा है तो मतलब यह भी नहीं आता है option c जो है वो भी बिल्कुल गलत होगा यहां पे कि अनिता नो प्रॉब्लम आप हमारे जो प्रिवियस लेक्चर से वह जाकर देख सकते हैं वेंड डाइग्राम के ऊपर एक हमारा जाएंगे अभी जस्ट आप ध्यान दीजिए कि क्या आपको कुछ ग्रास्प हो रहा है इसमें तो यह समझने की कोशिश करिए ठीक है यह फूर्थ ऑप्शन है यह देखेंगे स्टेटमेंट्स का तो स्टेटमेंट्स का क्या बताई है और एफ की यह पूरा एफ है और इस जे सम एफ इस जे और ऑल जे इस बी बताए है तो यह पूरा जे बी होगा सम बी इस डी कुछ भी डी है और ऑल डी इस दी तो यह पूरा का पूरा डी सी होता है अभी हम लोग देखेंगे क्या यहां पर कंक्लूजन फॉलो हो रहा है सम बी इस यह अभी यहां पर देखें मैं हाइलाइट करने की कोशिश करते हूं यहां पर सम बी इस इस तो यह है पूरा बी और यह है इस बिल्कुल यहां पर देख सकते है आप रिलेशन सम एक बीनेट लिए जे एफ है ऐसे इन्होंने बता है तो यहाँ पे भी है सम जे इस एफ देखिए यहाँ पर मैंने आल्रेडी बता है तो ऑप्षिन भी मतलब यह देखिए पूरे दोनों ही कन्क्लूजन यहाँ पर फॉलो करते हैं दोनों ही conclusion बिल्कुल सही है तो इसलिए क्या होगा यह जो option D है जिसमें statements बताए है यह बिल्कुल सही answer आता है तो yes option D is the right answer क्या किसी को doubt है कुछ पूछना है कि बीच में ऐसा आपको कोई point समझ में नहीं आया हो ऐसा कुछ है तो आप बताइए अनीता आप भी बताईए कि आपको कुछ मतलब थोड़ा कुछ पी समझ में आ रहा हो तो कि अ कि अ कि कि थोड़ा कुछ भी आपको समझ में आ रहा है तो आप बता सकते हैं या फिर अगर नहीं हुआ है नहीं समझ में आया तो मैं repeat करने के लिए में रेडि हो तो पहले पास स्टेटमेंट होते थे पहले statement होता था फिर उसके ऊपर he होता था अभी हमारे पास कंक्लूजन पहले से दिया है और कौन से स्टेटमेंट से आया है तो हमारे पास बहुत सारे यहां पर स्टेटमेंट्स है उसमें सही हमें चूज करना है कि कौन सा सही है कौन सा गलत है कि इसमें ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है चलो तो अभी आगे बढ़ेंगे अभी यहां से आप लोग को आंसर देने हैं और थोड़ा एक्टिव रही है मुझे जल्दी जल्दी आंसर भी चाहिए ठीक है मुकूल बनवारी अनुजा संदेश अनीता सब लोग को बताना पड़ेगा आंसर जी डबलू टीयास रामवीर कुश्वाहां प्रियंका ज्यानकर कुमार सब लोग को आंसर देने पड़ेंगे तो मैं पहले एक क्वेश्चन आपको समझा देती हूँ फिर बाकी क्या आप लोग सॉल्द करिए अब यहां पर स्टेटमेंट है ठीक है हमारे पास दो स्टेटमेंट से यह स्टेटमेंट वन यह स्टेटमेंट टू पहले तो हम according to statement हाँ ठीक है अनिता अभी आप देखिए अब मैं थोड़ा यहाँ पर basic से समझाने की कोशिश कर रही हूँ कि यह questions कैसे solve किये जाते हैं तो अब आप ध्यान देंगे ठीक से ओके तो statement है ठीक है हाँ पर हमारे पास statement से और conclusion है यह दोनों होते हैं सिलोगिजम के question में अभी यह statements को आपको analyze करके conclusion निकालना है आपको पता है कि हम लोग research लिखते हैं जब आप थोड़ा university में जाओगी मुझे लगता है आप में से कुछ लोगों ने और रेड़ी thesis वगेरा लिखा होगा हम यह भी करते थे हमारा जो यह रहते था practical तो उसमें भी पहले तो practical होता है फिर उसके उपर क्या conclusion निकला मतलब ending में result क्या है हमारा वो बताते हैं तो वैसे ही आपको यहां पर बताने कर अगर यहां पर हमारे पास दो statements है तो इसके basis पर conclusion क्या निकल रहा है मतलब क्या आपको समझ में आ रहा है इससे यह बताना पड़ेगा तो वह अभी कैसे निकालेंगे अब statement पहले पड़ते है statement में क्या लिखा है कि all photos are signatures अभी हमें यहां पर देखना है कि अगर statement में बोला all photos are signature मान लेते हैं कि यह photos ठीक है यह photos जो मैंने circle में बताया है तो अगर मान लेते हैं कि यह photos है इसमें बताया है कि all photos are signature तो यह पूरे photos signature होंगे मतलब यह होंगा signature और यह photos okay मतलब क्या है basically पूरे photos अभी signature है ऐसा हमें दिखता है आगे बताया है कि all tubes are signatures तो इसका मतलब पूरे के पूरे ट्यूब्स जो है वो सिगनेचर है इसका मतलब क्या है यह जो ट्यूब्स है पूरे यह सिगनेचर का पार्ट होता है तो अगेन मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ कि यह है ट्यूब्स जो की सिगनेचर का पार्ट है अभी देखिए यह वेंड डाइग्राम दे का पार्ट है वो भी सिगनेचर है तो ऐसा कुछ हमारा डाइग्राम बनता है अभी इसके उपर हमारे पास दो कंक्लूजन से क्या कंक्लूजन वन फॉलो होता है यहां पर देखना है इन्होंने कंक्लूजन में बताया कि कि at least some tubes are photos इसका मतलब क्या कि at least कुछ tubes जो है वो photos है ऐसा बोला है are photos मतलब यहां पर क्या है कि confirm कुछ tubes photos है लेकिन जैसे कि मैंने डाइग्राम बनाया यहां पर तो अलग-अलग दिख रहे है tubes और photos में तो कोई relation ही नहीं दिख रहा है तो मैं consider करूंगी कि नहीं यह नहीं होगा क्योंकि at least some tubes photos बोला मतलब at least कम से कम फुछ तो tubes photos होंगे इससे इन्होंने बताया लेकिन यहां पर तो मुझे directly नहीं दिख रहा है कि अच्छा होंगे ही या नहीं होंगे नहीं दिख रहा है क्योंकि इन्होंने कितना data दिया था आम में बस यह बता है कि all photos signature and all tubes signature बस इतना ही पता है बाकि photos or tubes के बीच में कोई भी relation नहीं पता है मुझे तो यह पहला conclusion मिल्कुल wrong होगा अभी मेरे लिए क्योंकि मुझे idea नहीं है मुझे पता नहीं है कि सच्ची में है या नहीं है अभी आगे बोला है all photos are tubes तो इन्होंने अभी देखा देखिए आप क्या बोला जा रहे है all photos are tubes तो यह जो अभी पूरे photos है यह सभी के photos tubes है ऐसे बोला है तो again अभी हाँ पे मेरे पास photos और tubes के बीच में direct तो कोई relation नहीं है तो कि मुझे दिखाई भी नहीं दे रहा है कि अच्छा photos यह tubes का part है नहीं दिखाई दे रहा है ना तो इसका मतलब यह भी सही नहीं होगा तो neither one nor two तो option D इसका right answer आता है neither one nor two ठीके जैसे कि संदेश और प्रियंका दोनों ने बताया है और बिल्कुल सही answer option D अभी इसके लिए ही एक छोटी सी चीज़ बताई जाए अब हम क्या बोल सकते है कि मान लेते हैं यह हमारा इंडिया का map है मान लेते हैं कि यह हमारा इंडिया है अब इसमें बोलते जैसे कि मैं महाराष्टा में हूं तो यह कहां पर यही पर महाराष्टा है तो यहां पर क्या बोला जाएगा कि कुछ इंडिया महाराष्टा है इसका मतलब इंडिया का कुछ पार्ट देखो महाराष्टा में है लेकिन हम directly यह तो नहीं बोल सकते ना कि पूरा महारा पूरा मतलब पूरा इंडिया महाराष्टा है ऐसा नहीं बोल सकते बिल्कुल नहीं बोल सकते दूसरी बात यह है कि हम हाँ यह चीज बोल सकते कि और महाराष्टा इस इंडिया क्योंकि अभी पूरा महाराष्टा इंडिया में आता है सब लोग को पता है तो ऐसे ही हम लोग यह क्वेश्चन सॉल करते हैं जो मैंने अभी आपको बताया है जैसे इन्होंने बताया था कि आल फोटो सा सिगनेचर इसका मतलब यह जो पूरे पूरे फोटों से यह सिगनेचर है जैसे हम लोग ने एक्जांपल देखा जहां पर बोसक्त की है पूरा महाराष्टा इंडिया नहीं पता है कुछ आ नेबरिंग स्टेट हैं यह हमें पता है लेकिन हमारे पास यह तो नहीं है ना कि अच्छा गुजराद और महाराष्ट्रा में कुछ पार्ट कॉमन भी है नहीं पता है इसलिए यह नहीं होगा अभी यह में छोटा सा मेरा अटेम था कि आप लोग को यह क्लियरली समझ में आने के लिए वैसे मुझे पता है बहुत सारे लोगों को यह अलरड़ी समझ में आता है सिलो किसा लेकिन जिनको नहीं आता है मैंने उनके लिए थोड़ा सा यह एक्स्पेन करने की कोशिश की है तो यह इसमें ऑप्शन दी बिल्कुल राइट आंसर है चलो पर देने का एट लीस्ट ट्राइ करिए मतलब जो भी गलत होता है मैं आपकोस बताऊंगे आपको सो डोंट वरी आप जिस ट्राइ करिए पर फिर से थोड़ा सा चेंज है प्लीस नोट करिए यह जो स्टेटमेंट वन है इसमें मैंने सम की जगा पे आल किया है तो आप भी अपडेट करिए और फिर से थोड़ा सा कोशिश करिए इसको सौल करने की बन्हार झाइंज़ा सी क बन्हार भी ईडहा थोड़ा? लिए तो question समझते हैं जैसे कि statement 1 है इसमें क्या बोला है कि all horses are goats अभी यहां पर मेरे पास है horses पूरे के पूरे होस होते हैं गोट तो यह हैं गोट इसमें से कोई भी पार्ट का डॉंकी से कोई रिलेशन नहीं है अब जैसे कि आप लोग यहां पर रिलेशन नहीं है अब जैसे कि आप लोग यहां पर रिलेशन देखते हैं यह है horses और यह है donkey अभी आपको पता है horse कहां पर आता है horse आता है goats में है ना और हमें पता है कि गोट और डॉंकी का कोई भी रिलेशन नहीं है मतलब या फिर नहीं है मतलब उनका हो ही नहीं सकता तो इसी का मतलब क्या होगा कि यहीं चीज horses को भी लागू होगी horses को भी यहीं चीज अपलाए होगी कि no horse is a donkey is a बिल्कुर मतलब यह फॉलो करता है नेक्स्ट है at least some goats are horses इसका मतलब कम से कम कुछ goats तो horses होंगे तो अभी यहां पर है होंगे नहीं है actually r का मतलब confirm है अगर can be maybe ऐसा कुछ आता है तो वहाँ पर chances है मतलब definite नहीं है लेकिन हाँ हो सकता है तो हो सकता है कि भी case को आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना पड़ता है तो at least some goats are horses बोला है मतलब yes हमें पता है कि कुछ goats तो definitely horses है तो यह भी सही आता है तो both conclusion one and two follows मतलब दोनों ही conclusion यहां पर follow होता है अब इसके लिए ही मैंने आपको last time एक बताया था कि अभी यह देखिए यह जो पूरा goats का goats मतलब एक कोई घर का मालिक है ऐसे बोलते हैं ऐसे consider कर लेंगे और उसके घर पे कौन रहता है horse रहता है ठीक है goats के घर पे और हमें पता है कि goats और donkey इनका तो नहीं जम रहा है इनका कोई relation नहीं है तो लेकिन horse तो है वो तो goats के घर पे रह रहे तो इसका मतलब क्या होगा कि जो goats करता है बस वही horse को भी अपने इसमें मतलब apply करना तो अगर goats का कोई donkey के साथ relation नहीं है तो horses का भी नहीं हो पाएगा इसलिए यह right answer है और both the conclusions are true here ठीक है तो जैसे आप आप लोग ने बता है हाँ पर मॉमिता अनीता संदेश प्रियंका option c यहाँ पर बिल्कुल सही answer था किसी को अगर कुछ राउट है तो आप पूछ सकते हैं वरना अभी मैं आगे बढ़ रहे हूँ ठीक है तो यह third question है इसको भी आप देखिए कि some books are cars and all books are tarts यह भी देखिए और पताई इसका क्या हो सकता है गुड़ा अफ्टर्णून सुनिया अप लेट आया है ग्लास में चलिए ठीके नो प्रॉब्लम आप स्टार्ड कर सकते हैं आप भी जॉइन करिए और प्राक्टिस स्टार्ड कर गिजिए अब हमारे पास बहुत सारे questions है आज प्राक्टिस के लिए तो थोड़ा सा फास्ट करिए ट्राक्टिस आट झाल झाल तो मैं यहां पर बहुत सारे लोगों के आंसास देख पा रहे हूं ठीक है चलो यहां पर स्टार्ट कर लेते हैं सम बुक्स और कार्स यह कुछ बुक्स है कुछ बुक्स कार्स हैं मतलब पूरे बुक्स जो है वो टार्ट्स है कुछ कार्स टार्ट्स है क्या भी यह देखिए क्योंकि कुछ बुक्स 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 बुक् मतलब यहां पर only one conclusion follow होता है जो कि अभी answer देख पारी हुमें अनिता, संदेश, मुकूल, अनुजा, प्रियंका, मौमीता सबने बताये बिल्कुछ सही answer है चलो आगे बढ़ेंगे यह हमारा next question है अभी यह solve करिये और इसका भी answer बताईए अगर किसी को doubt है तो आप वो भी पू कर दो आप दो है झाल झाल कि यह कुश्चन दिखेंगे अब कुश्चन में बोला इस नो रिंग इस अ कैप मतलब एक रिंग है जो कि कप कभी भी नहीं हो सकती नो रिंग हो भी हो ही नहीं सकता तो वहां पर बहुत दूर का रिलेशन है जार जार इसे कैप ठीक है आगे है सम बैग सार रिंग है जो की रिंग से मतलब यह जो कुछ पार्ट है यह बैग सार रिंग का कॉमन पार्ट है अब यहां पर क्या पो सकते हैं? आल कप सार इंग ऐसे इन्होंने बताया है कि क्या एल काप सार रिंग सैंट जी नहीं बिलकुल नहीं हो सकता यह entire conclusion one wrong नेक्स्टे सम डिलिक्सार डेफिनिटली 9 खक्त रिंग सब्छाम कभी कहत सकते तो येस बिलकुछ सही है कुछ रिंग जो है वो कभी भी कैप नहीं हो सकते हैं कुछ का मतलब पूरे ही नहीं हो सकते हैं क्योंकि यह देखिए इसमें बहुत सारा रेस्टिक्शन का मार्क अल्रेडी पता गया है तो यह बिल्कुछ सही आंसर है option, option b conclusion to follows प्रियंका मुपूल अनुजा सही आंसर है चलो आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट वर्शन देखते हैं यह नेक्स्ट वर्शन है हमारा यह भी सॉल करिये और आंसर पताईए हमारा यह ार्शन है अजह हमारा है आंसर पताड़ Watch कि विश्चन दिखते हैं सम पेंस और इरेजर कुछ पेंस अभी पेंस के लिए में पी यूस कर रही हूं सम पेंस और इरेजर तो यह कुछ पेंस जो है वह इरेजर है इसका मतलब यह पूरा इरेजर का पार्ट में आता है यह स्टेप्लर के लिए मैंने यूज किया है अगर कुछ पेंस और हैं वह हमें दिख रहे हैं तो वही पार्ट होगा कि हाँ वही अगर इरेजर का भी पार्ट इफिनेटली होगा तो यह यह इस यह इस में से कुछ इरेजर जो है वह कभी भी इस्टेप्लर नहीं होंगे या फिर पें भी नहीं होंगे यह इसा तो नहीं होगा ना क्योंकि यह इरेजर जो है और पें का भी पार्ट है ही और पूरे की पूरे इरेजर स्टेप्लर में आते हैं आप लोग को पता है तो यह नहीं होगा कंक्लूजन टू नहीं होगा और नी कंक्लूजन वन फॉलो करेगा है हाँ पें चलो ओप्शन ए बिल्कुल सही है जैसे कि अनीता प्रियंका मुखुल मौमिता अनुजा सब लोग बता रहें बिल्कुल सही है नेक्स्ट कोश्चन की तरफ बढ़ते हैं यह बताईए अब इ जब बताईए लोग करें बतादे हैं यह बताए हैं चलो ओब लोग बताए हैं यह बताए है जा हैं लोगर है लोगर है कि अनीता इसमें पिल्ग। और फ़ी Sak fim यहां पर क्या बता जा रहा है और विदा इस ब्लैक कोई भी रेड़ ब्लैक नहीं होगा है इसके बीच में बहुत बडी सी दरार है जो कि बताती है क्ला निंहीं कोई बिद्ध फ़नों का जगडा हैं के सम ब्लैक यहलू ऐसे बताया है कुछ m जो है वो यह कि यहां पर क्या बताया सकता है कि यह हमारे पास अभी employment कुछ data नहीं है कि सह मने पता है कि कुछ यअधिक करे से नहींग तो मैंने यह पॉसीबिलिटी उनक्लुजों में यह नहीं करूंगी जैसे कि में आपको बता ponieważ, तो बॉसिबिलिटी यह होते हैं इसमें क्या बता जाता है possibility मतलब हां यह होने की chances हैं इसमें यह नहीं बता जा सकता है कि यह है ही नहीं मतलब बिल्कुल भी नहीं है या confirm है यह भी नहीं बता सकते तो ऐसी जगा पे होता है possibility तो इन्होंने जो possibility बता है all red being yellow is a possibility तो क्या पूरा येलो हो सकता है क्या है तो हां ये हो सकता है अगर मान लेते हैं कि ये अगर यहां ब्याता है चलो मैं डाइग्रामी आपको दिखा देती हुए भी ब्लैक और रेड का नहीं जमता है बिल्कुल हो सकते है कि ऐसा यहलो का पार्ट हो है हुए और यह मानने मैं यहलो हो तो हो सकते हैं ऊलडिंग यृलो इज़ो पॉसिबिलिटी तो यह रेड यहलो हो सकता है इसके मैं कोई प्रोब्लम नहीं है बस यह जो इतना पार्डिए इतना जो common part था जो black का part है वो वहाँ पर red नहीं आएगा लेकिन वो आ सकता है तो possibility तो है possibility यहाँ पर यह किसमें बिल्कुश सही आती है तो conclusion 2 यहाँ पर follow करेगा ठीक है मुझे बताईए क्या यह समझने में आपको difficulty गई है अगर किसी को थोड़ा सथ problem हुआ है यह समझने में तो मुझे बताईए अगर किसी को थोड़ा सथ problem हुआ है समझने में तो मुझे बताईए हुआ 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 है अभी यह सेकेंड जो डाइगरम मैंने बनाई इसमें थोड़ा सा ध्यान दीजे मैं आपको यह बताती हुँ कि हमने क्या exactly statements क्या थे यह देखिए अभी यह हमारे पास option 1 यह option 2 दोनों ही ध्यान से देखिए no red is black कोई भी red black नहीं है देखिए red और black के बीच में दुश्मनी यहाँ पे दिखाई है कि कोई भी red black नहीं है second diagram जो देखिएंगे यहाँ पे भी है no red is black इसका मतलब यह जो red और black के बीच में है यहाँ पे मैंने दरार बताई है कि हाँ black red कभी नहीं हो सकता है ठीक है यह जो पूरा वर उपर का पार्ट है यह black है और यह red है तो उसमें कोई relation नहीं है लेकिन second में क्या बताई था यह statement था some black are yellow तो कुछ जो black है वो yellow है यह भी बताएं देखिए कुछ black यहाँ पे yellow है आप देख रहे हैं यह जो region है यहाँ भी है कुछ black yellow है है ना कुछ black yellow है अभी इसी के basis पे हम लोग अगर conclusion तक जाएंगे conclusion 1 में क्या पोला है no yellow is red तो कोई भी yellow रेड नहीं है ऐसा इन्होंने confirm बताए है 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 ना कोई भी no yellow is red यह इन्होंने जैसे की confirm में बताए है तो हम यह directly नहीं बोल सकते हैं अभी हम क्यों नहीं बोल सकते क्योंकि chances तो ऐसे भी है ना ऐसा अगर diagram निकाला तो हां कुछ yellow red हो सक सकते हैं देखिए यहां पर यह दूसरी diagram में तो बिल्कुल दिख रहा है कि हां कुछ yellow definitely red हो सकते हैं और इन्होंने बताए कि no yellow is red मतलब इनको हम contradict कर रहे हैं यहां पे कि हरे diagram तो ऐसा बता रहा है दोनों अगर diagram निकाले तो हमारे पास दोनों different options भी आते हैं कि यहां पर बत is a possibility इसका मतलब यह जो पूरा red है यह जो red का पूरा part है मैं color change करके बताती हूं यह पूरा जो red है being yellow is a possibility तो देखिए यहां पर possibility क्या मतलब है ही न यहां पर दिखाई दे रहे हैं अब ऐसे case में अगर यहां पर देखते हो अब all red being yellow is a possibility तो यहां पर red और yellow अलग-अलग दि नहीं भी हो सकता है है ना जहां पर हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है ऐसी जगा पर इन्होंने बताया है possibility possibility का मतलब ही वही है कि यह possible हो सकता है हो सकता है हम लोग confirm नहीं बता रहे हैं कि है या नहीं है लेकिन हो सकता है तो ऐसे case में क्या होगा अगर इन्होंने बताया है कि ह आये हो सकता है तो यह से डिफिनेटली हो सकता है इसलिए सही आता है ठीक है अब बताइए कि आप क्लियर हुआ या नहीं अनिता अनुजा संदेश प्रियंका अब आपको क्लियर हुआ कि नहीं मुझे बताइए अब यहां पर यह चीज आपको बतानी है यह डाइग्राम हम जो वेंड डाइग्राम है वो कोई एक टाइप की हम लोग बना लेते हैं लेकिन क्या होता है हो सकता है कि वह एक ही टाइप के ना बने वह डिफरेंट डिफरेंट टाइप के भी बन सकती है actually statements और इसका conclusion हम क्यों पूछते हैं यह इसी लिए है कि statement हमें दिखने से तो ऐसा straightforward कुछ दिख रहा है लेकिन हो सकता है उसके बहुत सारे analysis निकलते हो बहुत सारे chances हो जैसे कि यहां पर है यह तो हमने दो type से diagram निकाली यह one type है यह second type है दो type से निकाली है तो दोनों ही option हमारे बन सकते दोनों ही conclusion हो सकते हैं और ऐसी जगह पर पॉसिबिलीट आता है तो वह सही होता है तो येस बिल्कुल बढ़िया आपको clear है ऐसे type के questions पुछे जा सकते हैं चलो next question की तरफ बढ़ते हैं अभी यहां पर बताईए क्या हो सकता है यह question solve करियो और इसका answer बताईए आप आप कर दो कि तो यह question देखेंगे statement में बता है कि all shores are beaches ये shores से all shores are beaches तो ये shores पूरे beaches का part है some beaches are coasts some beaches जो कि है coast इसमें all banks are coast बता है तो पूरे banks जो है अभी ये coast का part होता है तो ये मैं यहाँ पर दिखा रहे हूँ okay conclusion one की तरफ जाते some banks are beaches बोला है some banks are beaches तो क्या banks और beaches का कोई relation हमें directly दिख रहे है नहीं दिख रहे हैं और इन्होंने आर बता है मतलब definitely बता है तो हमें दिखा ही नहीं दे रहे हैं तो ये तो wrong हो जाएगा नहीं आएगा आगे बोला है no bank is a shore तो bank or shore में पतलब ऐसा cross relation बता है क्या या ऐसा आपको कुछ दिख रहे हैं यहां पर मुझे तो नहीं दिख रहे हैं तो यह भी नहीं होगा neither nor option d option d यहां पर सही आएगा यह इसमें से दोनों भी नहीं आएगे अभी आपको यहां पर कौन सी जगा पर ध्यान देना है possibility and definite अगर कुछ बताया है तो उसमें आपको ध्यान देके देखना पड़ेगा कि some banks are bitches बोला है क्या सच्ची में कुछ banks bitches है क्या यहां पर यह जो banks हैं business दिख रहे है क्या नहीं यह तो पूरा इतना ही bank का part है इसमें क्या लेना देना कुछ भी नहीं है अगर no bank is a sure बोलते हैं बैंक और शोर के बीच में क्या कुछ relation है डारेक कुछ relation दिख रहा है कि अच्छा नहीं है हाँ no bank is a sure ओके सौरी फोड़ा सा मैंने mistake कर दिया बताने में इन्होंने जैसे no bank is a sure बता है मतलब bank कोई भी शोर नहीं हो सकता है ऐसे इन्होंने बता है लेकिन देखिए कई जगा पे ऐसा हो सकता है कि चलिए एक दूसरा डाइगराम बना के देख लेते हैं इसको समझने के लिए जैसे कि all shores are beaches बोला है अब है all shores are beaches अभी मैं beaches थोड़ा सा बड़ा बना देते हूँ इतना पार्ट सेकेंड सीटमीन है सम beaches are coast तो यह beaches का इतना पार्ट हम मान लेते हैं यह coast का पार्ट है आगे बोला है all banks are cost तो all banks तो banks का ये जो part है अभी ये आता है post में अभी ये दूसरे type की diagram बनाई है ये number one ये number two दोनों type की diagram हो सकते हैं अभी अगर conclusion देखे some banks are beaches some banks are beaches तो ये देखे some banks are beaches नहीं है है ना अगर होंगे तो ये banks पूरे के पूरे beaches होंगे some नहीं होंगे some और all में थोड़ा सा difference है जो कि आपको देखना पड़ेगा अभी अगर next conclusion देखे no bank is a sure अगर हम लोग ने ऐसी diagram बनाई तो यहाँ पर क्या पता चला no bank is a sure हाँ बिल्कुल दीख रहा है कि कोई भी bank नहीं है लेकिन अगर यह टाइप का डाइगराम बनाते हैं तो हमें पता चलता है कि अरे पूरा का पूरा bank ही तो शोर का पार्ट हो सकता है ना कि तब हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है यहाँ पर हो सकता है अगर शोर यहाँ पर होने की जगा अगर नीचे कहीं आता है मान लेते हैं कि चलो शोर ऐसे कुछ दिखाई दिया तो अब यहाँ पर क्या होगा कुछ शोर तो बैंक होगा और इन्होंने तो बता है कि no bank is a sure इसका मतलब क्या है जहाँ अभी यहाँ पर इन्होंने strictly बता है तो हमारे पास multiple options है लेकिन जब यह ऐसे बताता है कि no bank is a sure मतलब पिल्कुल भी नहीं है तो ऐसी जगा पर यह रॉंग आता है और इसमें होगा neither one nor two I know कि थोड़ा सा no neither nor होगा यह नहीं होगा इसमें आपको confusion हो सकता है थोड़ा सा लेकिन अगर थोड़ा सा इसको और deeply पढ़ेंगे तो आपको clear हो जाएगा इसमें कोई भी डाउट नहीं बचेगा ठीक है मुझे बताईए कि आप लोग को यह समझ में आ रहे है अभी आप लोग को कुछ doubt है या कुछ clarity चाहिए इसमें मुझे बता सकते हैं मुकुल ने बहुत सार messages delete किये हैं तो मुकुल आपका answer बताई है option B बताया था only conclusion to follows definitely हो सकता है लेकिन जैसे कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर यह जो definitely बताया है यह नहीं होगा क्योंकि multiple options निकल के आ सकता है some banks are bitches और no bank is a sure तो यहाँ पर यह हमारा एक conclusion आता है option D right होगा चलो next question देखेंगे all benches are parks no park is a tree all trees are swings इस all करिये और इसका answer बताये repeat करूँ चलो ठीके इसको फिर से देखते है पूरा question कि आगे भागने से अच्छा है कि clear कर ले तो आप लोग बागी के questions अपने आप solve कर पाँ अभी मैं यहाँ पर dry करूँगी दो तीन डाइप के diagram निकालना कौन से basis पे statement के basis पे statement जैसे हमें दिख रहे हम वैसे वैसे diagram बनाएंगे ठीक है all shores are beaches यह है शूर पूरा shore beaches है some beaches are coast some beaches are coast तो यह कुछ beaches coast है and all banks are coast यह पूरे bank है जो coast का part है दूसरा में diagram बनाऊंगी यह तो ठीक था diagram 1 दूसरा diagram में यह बना सकती हूँ all shores are beaches some beaches are coast तो कुछ beaches जो है अभी इसमें से देखेंगे तो यह coast होगा यहां पर बता सकते हैं कि यह और इन्होंने बता है और इन्होंने बता है all banks are coast तो यहां पर बैंक आ सकते हैं यह सेकेंड डाइगराम अभी मैं थर्ड डाइगराम बनाने की कोशिश करती हूँ और जैसे जैसे कि है all shores are beaches यह पूरा beaches है some beaches are coast इसमें कुछ coast बताया है तो some beaches are coast and all banks are coast अभी यहां पर हो सकते हैं bank bank के लिए मैं अलग color यूज़ कर देए तो यह आप देखिए तीनों डाइगराम इसमें क्या डिफरेंस दिख रहा है अभी अगर मैं तीनों में देखूंगी मैं अगर conclusion को देखती हूँ some banks are beaches तो कुछ banks beaches है क्या येस है भी नहीं भी ऐसा दोनों भी बोल सकते है कुछ banks beaches है क्या भी यहां पर देखिए नहीं है यहां पर देखेंगे तो कुछ banks beaches है मतलब कुछ नहीं पूरे ही banks यहां पर beaches पताय गया है है ना और अगर यह थर्ड वाला देखें तो some banks are beaches यहां पर क्या हो सकता है यह bank पीचेस है अभी यहां पर पूरे ही banks beaches है तो आपको यह difference दिखता है अरे कुछ जगा पर यह है बोल रहा है कुछ यह जगा पर नहीं है ऐसा बोल रहा है मतलब यहां पर क्या है यहां पर हम confirm नहीं बतासकते है हैना क्यूंकि यह आप कोई भी चीद हमें constant नहीं दिखुरी है कि हाँ यह ऐसा ही होगा कि य Сको पूरी तरीके से सही बोला जा सकत fallait यहां पर दिखेंगे नो बैंक इसका और शोर का कोई रिलेशन नहीं है तो यहां पर भी बोलेंगे यहां पर तो यहां पर कुछ बैंक और यहां पर ओर यहां पर बता रहे हैं और यहां पर ऊच और यह नहीं है कि इसमें कोई एक डाइगराम गलत है या कुछ chances अलग-अलग आ रहे conclusions अलग-अलग आ रहे तो अब जबकि इन्होंने बता है कि no bank is a sure right statement है इन्होंने बता है लेकिन हमें पता है कि हमें इसमें confusion है तो हम इसको right कैसे बोलेंगे नहीं बोल सकते हैं तो इसका मतलब conclusion one और conclusion 2 दोनों ही गलत होते हैं तो आंसर आएगा नाइधर नौर अब बताईए कि आप लोग को अब clear हुआ मतलब यह डाउट आपको समझ में आया है मुकुल अनुजा अब संदेश का आवाज नहीं आ रहा है संदेश नहीं दिख रहे है मुझे आंसर बताईए प्लीज आप लोग response करिये क्या अब आपको clear हुआ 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 इसके लिए एक छोटी सी टिप है मतलब ऐसे बता रही हुआ कि कि जहां पे हमें बताया जाता है कि यह चीज बिल्कुल सही है कहां पे में बताया है कि यह तो बिल्कुल सही बिल्कुल है तो जब यहां पर शौरीटी नहीं है इन्हों नहीं और आई आफ और और जैगर यह दो हंyes सही नहीं होगा इसमें एक भी conclusion नहीं आता है ठीक है चलो यह हमारा next question है इसको solve करिये और यह answer पताईए नहीं हो आता है चलो तीन आंसर आ गए ठीक है देखते हैं All benches are parks All benches are parks यह benches है पूरे benches पार्क है No park is a tree, कोई भी पार्क ट्री नहीं होगा All trees are swings, तो पूरे trees जो है वो swings है ठीक है Conclusion 1 में बता है, All benches being swings is a possibility क्या सभी benches swing हो सकते हैं All benches being swings is a possibility Yes, यह हो सकता है कैसे हो सकता है, आप लोग दूसरा diagram अगर देखेंगे तो आपको पता चलेगा और अगें यहां पर possibility बताया है अगर इन्होंने confirm बताया होता कि All benches are swings इससे बताया होता तो हमें doubt होता कि नहीं है तो नहीं मतलब दिखाई तो नहीं दे रहे हैं जबकि इन्होंने possibility बोला है, तो हाँ यह हो सकता है क्यूंकि देखिए अभी यहां पर All benches मतलब benches और swing के बीच में कोई भी ऐसा opposite relation हमें directly नहीं दिख रहा है अगर diagram मान लेते हैं कि यह है पार्क पूरा पार्क है और यह है benches अब इसमें दूसरा यह बोला गया था कि नो पार्क इसे ट्री तो कोई भी पार्क ट्री नहीं है लेकिन all trees are swings ऐसे बोला था अब अगर हम लोग को conclusion 1 बोला जाता all benches been swing is a Possibility, all benches beings swing इसे possibility हो सकता है यह अगर आधा benches swing है हो सकता है इसको उगर इतना identify ही तो फूरे के पूरे benches swing का पार्क हो जाएं मतलब दोनों ही chanses है यहां पर HO challenges है और नहीं भी हो सकता है और जब हमें पता है यहां पे कि होगा या नहीं होगा दोनों ही चांसे से ऐसी जगा पे जब possibility आता है तो वो बिल्कुल सही आता है ऐसी जगा पे possibility बिल्कुल right है आगे इन्होंने बोला no tree is a bench तो tree और bench में अभी contradict बता है क्योंकि देखिए अगर आप tree का और park का relation देखेंगे तो इन में completely contradict किया है लेकिन आपको पता है कि पूरे के पूरे benches भी तो park का ही part है तो अगर park का और tree का ही relation नहीं है तो benches का क्यों बनेगा अफकोस वो भी नहीं बनेगा तो यह भी बिल्कुल सही आता है तो both conclusion 1 & 2 follows 1 & 2 दोनों ही यहां पर follow करते हैं ठीक है बताइए conclusion 3 both conclusion 1 & 2 यहां पर right है तो किसी का सही हुआ है किसी का गलत हुआ है check करिए और मुझे बताइए अगर कुछ doubt है तो doubt अगर आ रहा है आपको तो आप कुछ सकते है अगरा आप कुछ सकते हैं झाल झाल यह conclusion C था, conclusion C था इसमें, अभी हम next question की तरफ बढ़ रहे हैं, तो यह next question है, इसका answer दीजिए, okay, बताइए इसका क्या हो सकता है? अब I hope कि यह question में आपको बहुत ज़्यादा difficulty नहीं जाएगी झाल झाल पूरे इसमें जो ट्रेंस हैं, वो बसेस हैं all buses are jeep, यह जो पूरे बसेस हैं, वो jeep है, all jeeps are aeroplanes, पूरे जीप जो है, वो aeroplanes हैं ठीक है, conclusion है, some buses are not aeroplanes, कुछ buses aeroplanes नहीं है, इसे इनोंने बताए हैं, कुछ buses aeroplanes क्यों नहीं होंगे? हाँ, कुछ buses aeroplanes नहीं है, यह अगर यहाँ पर relation दिखते हैं, पूरे के पूरे बसेस ही aeroplanes हैं, तो कुछ buses नहीं हैं, तो यह गलत आता है, conclusion one wrong आता है, इसमें, all jeeps are trains बोला है, all jeeps जो हैं, यह trains हैं, तो all jeeps नहीं हैं, some jeeps are trains, लेकिन all नहीं है, यह भी गलत आता है, तो neither one nor two यहाँ पर follow करेगा, तो जिनना option D बोला है, बिलकुछ सही answer है, yes, मौमिता, मुकुल, प्रियंका and संदिश बिलकुछ सही answer है, चलो, यह आगे का question है, अभी हम लोग almost, questions बहुत सारे हैं, लेकिन ठीके अभी खतम कर दे है, यह question का answer बताईए, then मैं आपको just homework के लिए questions दूँगी, तो आप लोग को इसके बाद practice sheet में से solve करने पड़ेंगे, मतलब यहाँ पर confirm नहीं होंगे हमारे पास, झाल, कि अए अप्राइब कर देए वह नषया तो, यह हम पताभा स्व होंगे हमारे के कि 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 में जैसे बोला है स्टेट्मेंट वन है सम पार्टी जा सेलिब्रेशन संपार्टी designs कि कुछ पार्टी। जो है सेलिब्रेशन और आंट सेलिब्रेशन है कि सभी सेलिब्रेशन यह वह है वह है नच ए नॉप Кिस यह आ पेस्टिवल टो कोई भी ओकेशन फेस्टिवल नहीं से नहीं तो बिख गए लक्nothing क्योंकि उसका कोई रिलेशन नहीं है अब कंक्लुजन वन है नो सेलीब्रेशन इसे फेस्टिवल ऐसे इन्हों ने बुदा है नो सेलीब्रेशन इस पर सीफ्टिवल बिल्गुछ सही आता है अभी सब्सक्राइब लेकिन आपको पता है सेलिब्रेशन तो डेफिनिटली वह भी होगा यहाँ पर क्या है विफ बोथ कंक्लूजन वान टू फॉलोज मतलब ऑप्षिन सी इसका राइट आंसर है बोथ कंक्लूजन वान टू फॉलोज अब मुझे एक डाउट है मतलब एक एडिशन है मुझे लगता है मैंने शायद वो टाइप के क्वेश्चन इंक्लूड नहीं तिये हैं तो मैं आपको वह भी बताना चाहती हूँ एक मिट अप ये क्वेश्चन सॉल करिए और इसका आंसर मुझे बताईए मैं आपको प्रिवियस क्वेश्चन भी पताऊंगी वह आपको होमउग करने पड़ेंगे तो इसका आंसर मुझे बताईए क्वेश्चन भी बताईए क्वेश्चन भी बताईए नो ब्लैक इस शाइनिंग तो कोई भी ब्लैक शाइनिंग नहीं है अब है समक्रसर शाइनिंग कुछ शाइनिंग है क्या नहीं होंगे ऑफ कोस्ट नॉट क्योंकि यह जो रिलेशन है यह देखिए ब्लैक और शाइनिंग के बीच में कॉंट्रडिक्ट है और कार क्यूंकि ब्लैक का पार्ट है तो यह नहीं होगा लेकिन आगे बोला है नो कार इस शाइनिंग तो कोई भी कार शाइनिंग नहीं है कोई भी कार शाइनिंग नहीं है यह बिल्कुल सही है क्योंकि कोई भी कार शाइनिंग नहीं हो सकता क्योंकि कार यह ब्लैक का पार्ट है नेक्स ते नो शाइनिंगी जगार अगें सेम ही है तो यहां पर कंफिलिशन टू एंटी सही होता है इसलिए ओप्शेन सी यहां पर राइट आंसर हैंगा ओप्शेन सी अब मैं आपको एक चीज आपको explain करना चाहती हूं थोड़ा सा मेरे पास वो टाइप का question नहीं है तो देखिए कई बार ऐसा क्या होता है मान लेते हैं कि अभी मेरे पास कोई एक डाइग्राम है यहां पर आपको दिख रहा है कि sum a r b and sum b r a अभी कई ऐसे questions होते जहां पर बोला जाता है कि मान लेते कुछ a b है sum a r b हम लोग को लेकिन हम लोग को यहां पर doubt है कि सच्ची में कुछ a b है क्या या पूरे के पूरे a b का part होते हैं अच्छा यहां पर doubt है तो यह एक point हुआ तो conclusion 1 में अगर आपको doubt लग रहा है यह होगा भी या नई भी होगा यह दोनों ही chances है अगर conclusion 2 यह दोनों में भी आपको same लग रहा है कि अच्छा यह भी इसी को contradict कर रहा है मतलब मैं कई जगा पर बोलती हूँ कि हाँ यह सच्ची में है और मैं दूसरी जगा पर बोलती हूँ यह नई है तो अभी हाँ पर क्या होगा या नहीं होगा क्योंकि मेरा तो डाउट कुछ अलग चल रहा है मुझे लग रहा है कि यह होगा भी या नहीं भी होगा तो ऐसे cases में हम लोग लिखते हैं आइधर और यह जो फीफ्ट ऑफचन मैंने रखा यहां पर इधर वन और टू कंक्लुचन तो यह ऐसे cases में होता है जहां पर हम लोग को दोनों ही case में doubt है लेकिन हां दोनों ही cases हो सकते है आंसर है ना ऐसे जगा पर आइधर और यूस किया जाता है हम सौरी कि मैंने वह question यहां पर include नहीं किया है तो अगर practice sheet में मैं वह include करूंगी और वह आपको पता चल को समझ में आया है या नहीं थोड़ा सा clear हुआ है कि नहीं हुआ हुआ I know कि थोड़ा time हो रहा है अभी class का time हो गया है खतम किन जस्त यह point रहे गया था इसलिए मैंने सोचा कि अभी बता दू कि I hope हो गया है चलो ठीक है नो प्रॉब्लम तो अभी मेरे पास ना homework के लिए question से बहुत सारे question मैं करनी पाई आज तो homework देती हूँ यह आप लोग screenshot लेके रखिए homework और प्लीज बताइए और पेपर सारा इमिल्स यह homework के लिए है इसका आप screenshot लेंगे यह आपको class के बाद थोड़ा सा practice करना है इसलिए अगें next question है हमारे पास यह भी इसका भी homework है इसका भी screenshot ले लिजिए यह भी आपको screenshot लेके homework करना है यह जस्ट मैंने point बताया था तो यह मैं आपको practice मतलब problem solving workshop जब होगा तब clear करूंगी तो अभी आप इसका attention मत लीजिए बस अगर मिलता है ऐसा कोई question तो solve करने की कोशिश करिए यह भी आपको homework के लिए है ठीके homework के questions note कर लीजिए और वह आपको solve करने है 100% practice के लिए इजिए लुगलबर के लीजिए जिए लुगलबर करने toimड़ा है çok א demonstrated लीज ऐसका नहे दो के लिए है पिस लुगलबर कर देट। अब ये निक्स्ट क्वेश्चन है होमवक के लिए अभी बहुत सारे बताया थे एक बार बताओ क्या बताओ संदेश क्या आइधर और का इसेप्ट आइधर और के लिए दिखिए आइधर और के लिए अभी क्योंकि मेरे पास क्वेश्चन नहीं तो मैं जिस्ट आपको औरल ही बताने की कोशिश कर यूँ हम अगर बोलते हैं सम ए आर बी और दूसरा ये बोलते हैं कि आइधर और के लास्ट का ओप्शन नहीं दिख रहे हैं क्या आपको ओके एक मिनिट में फिर से रिपीट करूंगी कोई बात नहीं अभी देखिए ये दोनों ओप्शन से यहां पे मेरे पास मुझे लग रहा है कि आल यार बी ये भी हो सकता है और no a is B ये भी हो सकता है और कहां पर कंक्लिजन में ये दोनों ओप्शन दोनों में से कोई भी एक answer होगा तो इसलिए अगर मुझे लगता है कि option A होगा या भी होगा दोनों में अगर मुझे doubt है तो मैं ऐसे जगा पे either or का concept यूज़ करूँगी मेरे पीछे I think यह छूप रहा है तो ऐसे केसे से either or होता है क्या केसी को भी last option नहीं दिख रहा है बाद में अगर screenshot लिया तो मैं फिर से आपको screen दिखाती हूँ तो आप लोग screenshot ले लिजे जल्दी जल्दी से यह page का आपको लेना है ठीक है यह यहाँ पे एक previous question है इसका भी आपको screenshot ले लेना है homework के लिए I hope कि आपको सारे के सारे options दिख रहे हैं कि यहाँ पे भी यहाँ पे भी हुआ यह तो स्वाल किया है यह है homework का question हुआ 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 collaborators हुआ ह हुआ हुआ ह तो अब यही था हमारा यह चाप्टर सिलोगिजम का यह आज के लिए खतम हो गया और अब हम आपको इसके उपर प्रैक्टिस शीट मिलेगी जो कि आपको सॉल करनी है तो मोस्ट प्रबाप्टि यह हम नेक्स्ट वीक में सॉल करेंगे इसके उपर मतलब यह जो इसके करेंगे जितने भी कुश्चन सॉल कर सकते हैं आपको करना है और यह कल भी हमारा क्लास है कल हम न्यू चाप्टर स्टार्ट करने वाले हैं तो ठीक है अभी आज के लिए हम लोग करते हैं सो थैंक्यू और बाइबाइए जय भी